हे हेलो दोस्तों, welcome to my channel. Friends, इस वीडियो में बात करेंगे LLB 3 इयर्स और LLB 5 years CET 2021 admission process क्या है, आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट रिक्वायर रहेगा, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। दोस्तों आपको पता ही होगा एडमिशन प्रोसेस के लिए आपको कैप राउंड में रजिस्टर करना पड़ता है। बेसिकली आपको पूरा डिटेल रजिस्टर करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट रहता है उसको अपलोड करना पड़ता है, फिर कॉलेज आपको बेसिकली चूज करना पड़ता है। और जब आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हो, सबमिट कर देते हो, तब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चालू होता है। और 2021 में ऑनलाइन ही होने वाला है, आप ऑफलाइन नहीं होने वाला। आप पर्टिकुलर कोई फैसिलिटेट सेंटर पे जाके आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं, 2021 में आपका ऑनलाइन होने वाला है। बेसिकली आप सबमिट कर दिया ऑनलाइन में, वो चला गया, उसके बाद से वो पर्टिकुलर डेट दिया रहेगा, उस डेट में आपको वेरिफिकेशन आ जाएगा। अगर आप कोई डॉक्यूमेंट मिस कर देते हो तो आ, आगे सबमिट ही नहीं होगा। आगे जब सबमिट नहीं होगा तो ऑटोमेटिक आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। भले आपका CET में बहुत अच्छा मार्क्स है तो क्या हुआ, आप डॉक्यूमेंट जो नहीं रहेगा तो वो आगे प्रोसेस ही नहीं होगा ना। तो प्लीज़ ये वीडियो ध्यान से देखिएगा, जो डॉक्यूमेंट नहीं है वो बनवा के रख लीजिए, आपके पास 20-25 दिन का टाइम है। और जो डॉक्यूमेंट है अच्छी बात है, उसको बता, बताने वाला हूँ तो वो उसको कितना फॉर्मेट में लगेगा, अब वो फॉर्मेट में करके रख लीजिएगा, अच्छे से फोटो या फिर स्कैन करके रख लीजिएगा। और ये प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, क्योंकि अगर आपका रजिस्ट्रेशन टाइम आ गया, जैसे रजिस्ट्रेशन टाइम 29 नवंबर को और वो डेट आ गया और उसके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं रहा तो आप घबरा जाओगे यार, और उसके पास टाइम भी नहीं बचेगा कि आपको मतलब ये बनवा सको वो डॉक्यूमेंट। तो प्लीज़ ये वीडियो देख लीजिएगा, जो डॉक्यूमेंट नहीं है वो बनवा लीजिए, जो डॉक्यूमेंट है अच्छी बात है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको दिखाने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों, देखिए कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ होता है CET के बारे में या आपके दिमाग में कोई भी डाउट होता है तो मैं उस पर वीडियो भी बना देता हूँ, ज़्यादा लोग कमेंट करते हैं तो। और जैसे आपका कमेंट आता है, मेरी पूरी टीम बैठी हुई रहती है, कोई ना कोई रहता है आपको पूरा जवाब देने के लिए, आपको पूरा गाइड करने के लिए। और नीचे टेलीग्राम का लिंक है, आप वहाँ पर भी मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो, आपको एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई मिल जाएगा, सबको रिप्लाई मिलता है, आप खुद भी जाके देख सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। LLB 3 years, LLB 5 years CET 2021 document require for admission process. दोस्तों पहले डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगे उससे पहले आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा दूं तो वो अच्छा रहेगा। देखिए CET की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, देखिए ये कैप राउंड के लिए खुला है, जो आपका पुराना वाला वेबसाइट है मैं जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए जो पुराना जहाँ पे आपका रिजल्ट आया था वो पुराना नहीं बोल सकते, बेसिकली जो यहाँ पे जगह नहीं बचा तो इन्होंने कैप राउंड के लिए एक अलग से पेज बना। देखिए यहाँ पे देखिए आपको लीजिए LLB 3 years, basically नीचे LLB 5 years का देखने को मिल जाएगा। देखिए LLB 5 years का, LLB 3 years का पूरा आपको यहाँ नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे वहाँ पे जगह नहीं था तो उन्होंने एक नया पेज बना दिया। जैसे आप MHT CET लिखोगे ना, देखिए MHT CET लिखोगे ना तो यही स्टार्टिंग का ही पेज ओपन होगा। देखिए मैं LLB 3 years के लिए बता देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी कुछ लोगों को पता, मैंने वीडियो बना दिया था। LLB 3 years की इधर क्लिक करता हूँ, आप एडमिशन शेड्यूल पे जाइएगा, उसके बाद से यहाँ पे कैप राउंड टेंटेटिव है, टेंटेटिव लिखा है पर ऑफिशियली है दोस्त, ऑफिशियली बोल रहा हूँ, ये यही डेट होने वाला, क्योंकि इतना ज़्यादा डेट बहुत ज़्यादा हो गया, मतलब दिसंबर दिसंबर तक गया है तो इतना नहीं लेगा ना। तो देखिए मैं डॉट इधर ना जब पीडीएफ आप सेव करोगे ना डाउनलोड करके, डॉट पीडीएफ करके सेव करिएगा, नहीं तो आपका पीडीएफ दिखेगा ही नहीं, अलग ही दिखेगा, कुछ अतरंगी ही दिखेगा यार, अलग फॉर्मेट में दिखेगा। क्योंकि मैं खुद कर रहा था, मैं वीडियो भी बनाया हूँ उसमें कैसे आप ये डाउनलोड कर सकते हो, कैसे नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, आप वो भी जाके देख सकते हो। पर मैं बेसिकली आपको बता दे रहा हूँ इसमें फटाफट, क्योंकि कुछ लोग क्या पता वो लोग देखे नहीं रहेंगे। देखिए जो LLB 3 इयर्स है, देखिए ये LLB 3 इयर्स का पीडीएफ ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। आपका रजिस्ट्रेशन जो कैप राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन होता है, देखिए नौ नौवां पॉइंट देखिए 29 नवंबर से 10 दिसंबर तक होगा। और ई सिक्योरिटी, ई सिक्योरिटी वो लोग क्यों लिखे दोस्तों, मेरे को कुछ आइडिया नहीं है। तो बेसिकली ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। यहाँ पे देखिए एक्सपर्ट कमेटी बैठी रहती है, एक्सपर्ट कमेटी वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करती है। उसका जो डेट है तीन, तीस नवंबर से 13 दिसंबर तक है। अब चलिए LLB 5 इयर्स की वे आते हैं। देखिए आपको ऊपर LLB 5 इयर्स देखने को मिलेगा, थोड़ा और जूम कर लेते हैं। यहाँ पे आठवां पॉइंट देखिए, candidate register Maharashtra candidate, outside Maharashtra candidate, ये बेसिकली सब रीजन के बता दिया है। एनआरआई वाले मतलब जो बाहर देश से आके यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं या फिर कोई और भी मतलब रहते हैं, उनका बेसिकली पूरा बताया है कि आप महाराष्ट्र हो कि आउटसाइड महाराष्ट्र हो, वो, वो लोग भी रजिस्टर कर सकते हैं ना, मतलब कैप राउंड के लिए आगे पढ़ने के लिए। तो उनका बेसिकली डेट बताया गया, आप कब रजिस्टर कर सकते हैं, कब डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। देखिए ऑप्शन ऑफ द कॉलेज, कब आप कॉलेज का ऑप्शन चूज कर सकते हैं, वो 22 नवंबर से LLB 5 इयर्स के लिए, हाँ 22 नवंबर से 30 नवंबर तक है आपका। देखिए ज़्यादा टाइम नहीं है, डॉक्यूमेंट अगर आपका नहीं रहा तो समझ जाइए कि आपका पूरा एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। तो प्लीज़ ये वीडियो लास्ट तक देखिए, कोई LLB 3 वाले बंदे हो या LLB 5 इयर्स वाले बंदे हो। और ई सिक्योरिटी मतलब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, देखिए यहाँ पे लिखा है एक्सपर्ट कमेटी वहाँ पे बैठी रहती है, वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करती है। 23 नवंबर से 4 दिसंबर तक ये प्रोसेस होने वाला है। चलिए अब बताते हैं कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। ये प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखिएगा और ये वीडियो में जो जो डॉक्यूमेंट मैं बताने वाला हूँ प्लीज़ देखिएगा। और आपको ऑफिशियली भी बताने वाला हूँ, जो 2020 में जो डॉक्यूमेंट अपलोड कैसे करते हैं ये भी आपको बताने वाला हूँ, पूरा उसका स्क्रीनशॉट लेके रखा हूँ। ऑफिशियली सेम टू सेम आपका वैसा ही होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको ऑफिशियली दिखा दे रहा हूँ क्योंकि मैं हमेशा ऑफिशियली डेटा पे ही बिलीव करता हूँ। देखिए जो पहला डॉक्यूमेंट है वो है 10th का मार्कशीट। दोस्तों मैं फोटोग्राफ की बात नहीं कर रहा हूँ, देखिए फोटोग्राफ ऑटोमेटिकली आपको कॉमन सेंस की बात है, आपके पास होना चाहिए, रिसेंटली होना चाहिए यार, क्योंकि 3 साल या 5 साल आपको वही फोटो चलेगा यार, तो थोड़ा सा बॉडी में चेंजेस आते हैं, तो प्लीज़ रिसेंटली आपका फोटो खिंचवा के रख लीजिएगा। और उसके बाद सिग्नेचर का कोई बात ही नहीं कर रहा, फोटो और सिग्नेचर आपको कॉमन सेंस की बात होता है, इसके वजह से डॉक्यूमेंट में अपलोड ही नहीं कर रहा। आ, कोई इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट लगे वो आपको बताया हूँ। देखिए जो पहला है वो 10th का मार्कशीट है, तो दूसरा है वो 12th का मार्कशीट, आई होप सबके पास होगा। और ग्रेजुएशन का मार्कशीट दोस्तों यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ग्रेजुएशन का मार्कशीट जो आपका मतलब मान चलिए आपका छः छः सेमेस्टर वाला होगा, जैसे सेमेस्टर वाला आपका मार्कशीट होगा। देखिए सेमेस्टर 1 में आपका मार्कशीट आया, सेमेस्टर 2 में मार्कशीट आया, सेमेस्टर 3 में मार्कशीट आया, तो 3 साल में बेसिकली आपका 6 ग्रेजुएशन किए तो 3 साल में बेसिकली आपका 6 मार्कशीट होता है। या फिर मतलब आप ईयरली वाली होगा, एक साल में एक ही बार आपका एग्जाम हो रहा है, ग्रेजुएशन की बात कर रहा हूँ, एक साल में एक हो रहा है, दूसरे साल में 2 हो रहा है, तीसरे साल में 3 हो रहा है। तो दोस्तों जो मतलब 6 सेमेस्टर का मार्कशीट है या फिर 3 वाला मतलब 3 साल वाला मार्कशीट है, उसको एक ही पीडीएफ में चाहिए दोस्तों। या तो आप फोटो खींच लीजिए, जैसे 6 सेमेस्टर का मार्कशीट आप फोटो खींच लिए, आपको ऑफिशियली भी पढ़ के दिखाने वाला, ऑफिशियली पूरा स्क्रीनशॉट रखा हूँ 2020 वाला, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए, मैं बताने वाला हूँ अभी। या फिर छः सेमेस्टर का पूरा फोटो खींच लीजिए, फोटो खींचने के बाद इमेज टू पीडीएफ एक ऐप आता है वो कर लीजिए, इमेज टू पीडीएफ डायरेक्ट कर लीजिए, नहीं तो और एक ऑफिशियली तरीका बताता हूँ। देखिए यहाँ पे वर्ड पे जाइए, आई होप सबके पास लैपटॉप या फिर पीसी होगा, तो क्या करिएगा ना, वर्ड पे जाइएगा, तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जस्ट इसको इमेज को कॉपी कर लीजिएगा। यहाँ पे जस्ट मैंने ये इमेज को कॉपी किया, उसके बाद से मैं वर्ड पे गया, वर्ड पे जाके इसको पेस्ट कर दिया, फिर से पेस्ट कर दिया। देखिए आपका बहुत सारा डॉक्यूमेंट रहेगा, मैं एक ही इमेज कर रहा हूँ क्योंकि फटाफट आपको बताना यार, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेना, मैं आपका टाइम बहुत वैल्यूएबल है तो मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेना चाहता हूँ। आप देख सकते हो कितना पेजेस होगा, मैं कॉपी पेस्ट करते गया एक ही इमेज को, आपको ऐसे अच्छा देखिए ये तीन पेज हो गया। उसको क्या करना है ना, सेव कर देना है, तो मैंने सेव एस कर दिया, सेव एस कर दिया, कहाँ कर दिया, चलिए मैं ब्राउज़र में कर देता हूँ। उसके बाद से यहाँ पे ना, यहाँ पे जस्ट नीचे लिखा रहेगा सेव एज द टाइप्स, यहाँ पे करके ना पीडीएफ में आ जाइएगा। यहाँ पे देखिए जस्ट आपको दिखता ही होगा, मैं जूम होता है क्या ये, नहीं बेसिकली जूम नहीं होता है, तो पीडीएफ आएगा तो पीडीएफ पे क्लिक कर लीजिएगा। आपका जो भी नाम लिखना रहेगा, जो भी मैं टेस्ट लिख देता हूँ, टेस्ट, और बेसिकली नाम लीजिए, आगे एक्सटेंशन डालने की ज़रूरत नहीं, सेव एज टाइप में अपने पीडीएफ कर दिया, सेव कर दिया, हो गया आपका ख़त्म, और कुछ भी नहीं हो जाएगा। आप बेसिकली आप जाके देख सकते हो, बेसिकली ये ओपन भी हो जाएगा। देखिए देखिए आपको ये ओपन हो गया, ये आपके देखिए पीडीएफ फॉर्मेट में है। देखो क्या क्या सही तरीका है ना यार, देख सकते हो आप। देखिए मैं आप ज़्यादा कुछ लोग बोलते हैं कि भाई सर आप अच्छे तरीके से बताते हो, तो इसके वजह से मैं पूरा एकदम डिटेल में आपको बताना चाहता हूँ कि मतलब पूरा, मतलब आपके पास कोई ऐसा हो नहीं कि भाई अलग से आपको कोई सर्च करना पड़े, पूरा यही होता है। या तो आप ऐप कर सकते हो या फिर आप वर्ड में जाके वो बताया ना कैसे सेव करना है, वो आप वहाँ पर कर सकते हो, तो पीडीएफ में हो जाएगा। तो आप ये पीडीएफ अपलोड कर सकते हो। अगर आपके पास छः सेमेस्टर वाले हो तो तीन सेमेस्टर मतलब तीन मतलब ईयरली आपका एग्जाम होता है तो तीन बेसिकली आपका सर्टिफिकेट होगा, तो वो आपको बेसिकली उसमें अपलोड करना है, तीनों तीनों का फोटो निकाल के, या फिर छः सेमेस्टर सेमेस्टर वाले हो तो छः बेसिकली होगा तो वो कर सकते हो। उसके बाद से पीजी का मार्कशीट लगेगा दोस्तों, मार्कशीट थोड़ा स्पेलिंग गलती कर दिया हूँ, माफ़ करिएगा मुझको, हाँ प्लीज़, हाँ सॉरी मैं ध्यान नहीं दिया था इसके लिए इसमें, इफ़ एप्लीकेबल, हाँ सॉरी आपको बोलना चाहता हूँ आपसे। पीजी का मार्कशीट लिखा है, बस एन आ गया, या कभी कभी ना ये हो जाता है कट आगे बढ़ जाता है या फिर बाई मिस्टेक हो जाता है, माफ़ करिएगा इसके लिए। इफ़ एप्लीकेबल, आप पीजी का मार्कशीट, अगर आप पीजी के थ्रू भी कोई लोग जाते हैं LLB 3 इयर्स के लिए तो उसमें पीजी का मार्कशीट लगता है तो वो वो चलेगा। उसके बाद से जो फिफ्थ है वो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये जरूरी भी है दोस्तों। अगर आप महाराष्ट्र कैंडिडेट हो ना तो क्या होता है ना, मार्क्स कम जाता है दोस्तों, ये कोई बात आता नहीं है आपको। जो महाराष्ट्र कैंडिडेट हो तो आपको मार्क्स है ना थोड़ा कट, एक तो सीटें जाते होती है कॉलेज में, और जो आपका मार्क्स होता है वो भी कम जाता है। जो आउटसाइड महाराष्ट्र या फिर और भी बहुत सारे रीजन के आते हैं लोग, जम्मू कश्मीर या फिर बाहर से और भी जाते हैं, आउटसाइड महाराष्ट्र वाले आते हैं, तो उन माफ़ करिएगा, उनका जो मा-, मार्क्स है वो ज़्यादा जाता है। और महाराष्ट्र कैंडिडेट के लिए सीट ज़्यादा होती है क्योंकि महाराष्ट्र में ही हो रहा है ना, तो उनको थोड़ा तो वेटेज मिलेगा ना भाई। तो डोमिसाइल अगर आप एलिजिबल हो, अगर आप 10 साल हो तो कोई वकील से जाके बनवा लीजिएगा, मतलब कोई एडवोकेट से जाके बनवा लीजिएगा, या फिर अपने सरकार डॉट कॉम पर जाके भी आप बनवा सकते हैं। बेसिकली ये ईजी तरीका है। एडवोकेट के पास जाओगे तो 800 लेगा, अपने सरकार पे जाओगे तो 33 रुपीज़ में बन जाएगा, पर वो थोड़ा टाइम लगेगा, आपके पास टाइम है तो इसकी वजह से आपको बे-, बेस्ट तरीका भी बता रहा हूँ। अपने सरकार पे जाइए, यूट्यूब पे जाके आप ये सर्च कर सकते हैं, क्योंकि अभी ये बै-, बैठाने बैठूंगा ना तो बहुत टाइम हो जाएगा। तो प्लीज़ अगर आप डोमिसाइल के लिए एलिजिबल हो, 10 साल से महाराष्ट्र में रहते हो या बॉर्न इन महाराष्ट्र हो तो, तो डोमिसाइल की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप बॉर्न इन महाराष्ट्र नहीं हो, आउट मतलब महाराष्ट्र से बाहर से हो, तो आपको 10 साल से रह रहे हो महाराष्ट्र में तो एलिजिबल हो तो प्लीज़ जाके आप बनवा लीजिए। जो आपका, अ, सिक्स सर्टिफिकेट है वो है बर्थ सर्टिफिकेट और लिविंग सर्टिफिकेट। दोस्तों अगर आपके पास डोमिसाइल है तो आपको ये दोनों सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास दोनों, अ, डोमिसाइल नहीं है तो आपको बर्थ सर्टिफिकेट लगेगा, फिर लिविंग सर्टिफिकेट लगेगा, दोनों में से कोई एक लगेगा बेसिकली इसमें से। जो सेवेंथ है एलएलबी का जब रजिस्टर किए रहेंगे, जब M S T C T M L L B का जब 3 इयर्स हो या 5 इयर्स वाले हो, अब रजिस्टर किए रहोगे तब आपको एप्लीकेशन अब फॉर्म मिला रहेगा या फिर रजिस्ट्रेशन फॉर्म को प्रिंट निकाले रहोगे, वो प्रिंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ वो रखिएगा दोस्तों। एलएलबी का सी टी का जब स्कोर कार्ड आप डाउनलोड, देखिए LLB CET का एक दो आया था, एक में पूरा एक मतलब LLB 3 इयर्स वाले का बता रहा हूँ, LLB 5 इयर्स के वाले भी सेम है, सेम टू सेम है। चलिए LLB 5 इयर्स का ही बता देते हैं। LLB 5 इयर्स का जब रिजल्ट आया था तो एक स्टार्टिंग में ना एक ही पीडीएफ में सबका रिजल्ट आया था, और बाद में एक दो दिन बाद दोस्तों पर्टिकुलर स्को-, स्कोर कार्ड आया था, पर्टिकुलर बंदे को पर्टिकुलर स्कोर कार्ड आया था, जैसे एप्लीकेशन नंबर डालो, डेट ऑफ बर्थ डालो। चलिए आपको दिखाई देता है यार, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। किधर गया है क्रोम, किधर गया है, यहाँ पे। चलिए आपको दिखा देता हूँ कि अच्छे से समझेगा ना यार, बेसिकली आपको अच्छे से समझाने के लिए मैं इधर बैठा हूँ, हूँ तो प्लीज़ ये, ये देखिए फटाफट जाता हूँ। देखिए ये पुराने वाले वेबसाइट पे जाऊँगा, जस्ट इधर क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद जस्ट नीचे आऊँगा तो आपको बता, बता दूंगा। ठीक है, थोड़ा उसको जूम करूँ। देखिए जो आपका रिजल्ट है ना LLB 3 इयर्स, इसमें पूरा एक ही पीडीएफ में सबका आ गया था, तो ये वाला नहीं चाहिए, जस्ट ऊपर करूँगा। LLB 3 इयर्स का बता रहा हूँ तो समझिए LLB 5 इयर्स वाले बंदे हो यार, अब सबको लिए अलग अलग समय। देखिए एलएलबी जो, अ, LLB 3 इयर्स जो देखिए click here to view score card, देखिए जब अभी यहाँ पे स्कोर कार्ड के लिए व्यू करोगे, यहाँ पे जब एप्लीकेशन नंबर डालोगे, डेट ऑफ बर्थ डालोगे, I am not robot basically capture log in करोगे ना, तो पर्टिकुलर आपका ही जितना भी मार्क्स रहेगा वही आया रहेगा, पूरा आपका डिटेल आया रहेगा। ये वाला पर, ये वाला आपका रिजल्ट लगेगा बेसिकली दोस्तों। तो ये वाला पीडीएफ वाला रिजल्ट बेसिकली रख लीजिएगा, चाहिए तो वो वाला भी स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, हमेशा बैकअप रखना चाहिए यार आपको। और कास्ट सर्टिफिकेट, मतलब आप अप्लीकेबल, अगर आप कास्ट में अगर आप अप्लाई किए हो, जैसे आप कैटेगरी में कास्ट डाले हो, तो उसका कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट भी लगेगा, नॉन क्रीमी लेयर भी सर्टिफिकेट लगेगा कुछ लोगों को। तो प्लीज़ ये चीज़ ध्यान रखिए, कास्ट सर्टिफिकेट के साथ कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट और जो एप्लीकेबल है नॉन क्रीमी लेयर के लिए उनको नॉन क्रीमी लेयर भी लगेगा। बेसिकली ओबीसी वाले को शायद लगता है, क्योंकि मेरे को इतना ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, ओबीसी वाले को लगता है शायद नॉन क्रीमी लेयर, जो caste validity S T S C वाले हैं उनको कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट लगेगा, याद रखिएगा दोस्तों। और मान चलिए आप बाहर से आए हो, कोई और भी मतलब रहते हो यूपी बिहार में रहते हो, कहीं और भी कितने भी रीजन आउटसाइड महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नहीं हो बाहर से आए हो, महाराष्ट्र में आए हो पढ़ने के लिए, बेसिकली आप मतलब एल एल बी सिर्फ पढ़ने के लिए, सिर्फ एल एल बी पढ़ने के लिए तब माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगेगा। आप पहले से ही पढ़ रहे हो, भले ही आप बाहर के ही हो, पहले से पढ़ रहे हो तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों ये सब तो था आपका ये अपलोड करने के लिए, क्या बोलते हैं, जब कैप राउंड में होगा तब अपलोड करने के लिए। और यही सब डॉक्यूमेंट का जेरोक्स लगेगा। जब ये हो जाएगा ना, आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर लोगे, एडमिशन आपका पक्का हो गया ना, तो एक कॉलेज अलॉटमेंट लेटर आएगा। देखिए मैं बताया था आपको ये कॉलेज अलॉट हो गया, देखिए मतलब कैप राउंड वन के बाद जब आप रजिस्टर कर दोगे वेरिफिकेशन हो जाएगा, उसके बाद आपका रैंक आ जाएगा, उसके बाद आपका कॉलेज बेसिकली आ जाता है, आपको ये कॉलेज मिला, उसका कॉलेज अलॉटमेंट लेटर और जितना भी ये डॉक्यूमेंट बताया सबका जेरोक्स लेके आपको पर्टिकुलर कॉलेज में जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ रहेगा सबका जेरोक्स लगेगा। और जब आप कैप राउंड के लिए रजिस्टर करोगे तो भी ये चीज़ लगेगा। तो प्लीज़ ये चीज़ बनवा लीजिए। आपको चलिए ऑफिशियली भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जब आप रजिस्टर करोगे कैप राउंड के लिए, हाँ ये एडमिशन के लिए नहीं है, ये कॉलेज में जाके आपको पर्टिकुलर इन सब का स्क्रीनशॉट भी लगेगा। जब आप रजिस्टर करोगे एडमिशन प्रोसेस का ये टाइम है, तब भी आपको ये चीज़ डॉक्यूमेंट अपलोड करना ही है। तो समझ रहे हो, कॉलेज अलॉटमेंट लेटर बेसिकली आपका इसके बाद होता है, तो कॉलेज अलॉटमेंट लेटर कॉलेज में जाके अपलोड करना, कॉलेज में जाके उसका जेरोक्स निकाल के लाना है। और उससे पहले जितना बताया था सब आपको यहाँ पे यहाँ पे अपलोड करना पड़ता। देखिए एसएससी मार्कशीट लिखा हुआ है, ये आपका एसएससी मार्कशीट, एचएससी मार्कशीट, डिग्री का मार्कशीट। यहाँ पे जूम करूँगा तो बेसिकली आपको दिख जाएगा। देखिए अब यहाँ पे फिर डिग्री का मार्कशीट में देखिए, देखिए all types of candidate are added to marks all six semester marks all three year. अगर थ्री ईयर्स वाले बंदे हो तो थ्री ईयर्स वाले, या फिर अगर सिक्स सेमेस्टर वाले बंदे हो तो सिक्स सेमेस्टर वाले, इन अ सिंगल पीडीएफ। देख लीजिए, समझ रहे हो आप, जूम होता है क्या ये? हाँ देखिए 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 ये सिंगल पीडीएफ में लिखा है। देखिए यहाँ पे आप चूज पे क्लिक करोगे ना, उसके बाद से अपलोड कर दो। देखिए देखिए ये बैचलर्स डॉट पीडीएफ कर दिया, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, बैचलर्स डॉट पीडीएफ कर दिया। बैचलर में आप बैचलर ऑफ कितने भी रहो, रहो मतलब कितना भी सेमेस्टर का पीडीएफ रहेगा, एक ही पीडीएफ में कर देने का। आप इधर से व्यू भी कर सकते हो, देख भी सकते हो। तो बाद देखिए यहाँ पे डोमेसाइल सर्टिफिकेट लिखा है। अगर आपके पास डोमेसाइल नहीं है तो आप बर्थ सर्टिफिकेट लगा सकते हो, या फिर प्लेस ऑफ बर्थ रहेगा, यहाँ पे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी लगा सकते हो। देखिए देखिए डोमेसाइल सर्टिफिकेट ही कंपलसरी फॉर माइनॉरिटी स्टूडेंट। अगर हम कोई माइनॉरिटी से हो, महाराष्ट्र में हो, तो के आपके पास डोमेसाइल रहना ही चाहिए। देखिए और आप माइनॉरिटी से हो तो, तो भी आपको एक सर्टिफिकेट होता है माइनॉरिटी का, वो भी लगा सकते हो। या लिविंग सर्टिफिकेट में लिखा रहता है कौन से माइनॉरिटी है, हिंदू मतलब सिंधी, क्रिश्चियन, मुस्लिम जो भी रहे होगे, आपको उसमें लिखा रहता है। बेसिकली आप चूज फाइल करके अपलोड कर सकते हो। जिसका ये मतलब ये एक बंदे से मैंने मंगाया था, तो जिसका ये था तो उसने सिर्फ लिमिटेड ही किया था। जो आगे आगे इससे पहले जो भी आप ऑप्शन पे क्लिक करोगे उसके हिसाब से आपका ये चूज फाइल आएगा दोस्तों। तो प्लीज़ अगर आप कास्ट वाले हो तो आपका कास्ट का आएगा, फिर कास्ट वैलिडिटी का आएगा, नॉन क्रीमी लेयर भी आएगा। तो प्लीज़ आप ये सब जितना भी सर्टिफिकेट बनाया बताया हो तो प्लीज़ बनवा के रख लीजिएगा। आई होप आपको ये पूरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो प्लीज़ थैंक यू.